हेलो दोस्तों, iTi Technical Course में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज बताएंगे कि Apprenticeship का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है मोबाइल से। कंप्लीट वीडियो में आपको यही जानकारी मिलेगी कि कैसे कैसे फॉर्म को भरना है, रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। तो ज़रूर लास्ट तक देखना, आपको मैं यही सिखाऊंगा कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है मोबाइल से, और ख़ुद आप लोग कर सकते हो एक Apprenticeship का रजिस्ट्रेशन। Apprenticeship registration बहुत अनिवार्य है, यदि अप्रेंटिस आप करना चाहते हो तो उसके पहले रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। तो सबसे पहले मैं आपको यही बताऊंगा कि अप्रेंटिस में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, रजिस्ट्रेशन करते समय कैसे फॉर्म फिल किया जाता है, कंप्लीट प्रोसेस आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। सबसे पहले गूगल पे आना है और apprenticeship पोर्टल रजिस्ट्रेशन सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च मारोगे तो एक न्यू पेज ओपन होगा। उस न्यू पेज में candidate registration apprenticeship training portal दिखाएगा, उसको आपको क्लिक करना है। सिंपली जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ देर बाद एक नया पेज ओपन होगा। उस नए पेज में आपको पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है। सबसे पहले आपका यहाँ पे इंटर नेम करना है, नाम वही डालना है जो टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग है, कैपिटल लेटर पे आपको फिल करना है। फिर इसके बाद फादर्स नेम या मदर्स नेम है तो आपको क्या करना है। यहाँ पे रिलेशनशिप क्या है, आपके यदि फादर्स नेम है तो यहाँ पे आपको फादर्स कर देना है कि पापा जी से रिलेशन क्या है, यहाँ पे आप फादर्स कर दोगे। फिर यहाँ पे आगे आपको आना है, जैसे आप क्लिक करोगे फिर नेक्स्ट आता है डेट ऑफ बर्थ। तो सिंपली आप अपना टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही डेट ऑफ बर्थ फिल करोगे। यहाँ पे कोने पे दिया गया है कैलेंडर, उसके अकॉर्डिंग करोगे। फिर आप अपना जेंडर सेंड करोगे, सेलेक्ट करोगे कि जेंडर हमारा क्या है, मेल है फीमेल है। जेंडर के बाद आपको मोबाइल नंबर डालना है, फिर एक अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर और कनेक्ट करना है। इसके बाद ईमेल आईडी आपको प्रोवाइड करनी है। ईमेल आईडी वो प्रोवाइड करनी है जो आपके मोबाइल में ओपन है। इसमें एक रजिस्ट्रेशन नंबर आता है, इसमें ओटीपी आती है, इसमें लिंक आती है। तो ईमेल आईडी वही प्रोवाइड करनी है आपको जो आपके फ़ोन पे खुली है, जिसमें से आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हो। अ, यहाँ पे आप कंफर्मेशन ईमेल आईडी कर दोगे, वही ईमेल आईडी को आप कंफर्म करके यहाँ पे डालना है। दोस्तों ये कॉलम जो दिख रहे हैं ये मैंडेटरी है, इसको आप फिल करना अनिवार्य है। फिर यहाँ पे एक आप पासवर्ड बनाओगे नया, जो ईमेल आईडी का पासवर्ड उसको आप नहीं डालोगे, एक अपना नए तरीके से नया पासवर्ड बनाओगे जो अपना रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल खोलते समय आप लॉगिन करते समय यूज कर सको। और उस पासवर्ड को आप कंफर्मेशन कर लोगे। यहाँ पे आप कंफर्म पासवर्ड दिखा रहा है, कंफर्मेशन पासवर्ड करने के बाद यहाँ पे आ रहा है दिस पासवर्ड के मैच विद पासवर्ड गिवन ऑलरेडी। यहाँ पे आप क्लिक करोगे चेक बॉक्स, जैसे चेक बॉक्स क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका सबमिट का कॉलम दिखेगा रेड कलर से, तो आप सिंपली यहाँ से सबमिट कर दोगे। जैसे सबमिट करोगे तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर बन जाएगा, जनरेट हो जाएगा। इसी तरह के Apprenticeship का रजिस्ट्रेशन करते हैं। अब ये रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके का नीचे ऑप्शन दिख रहा है, और जैसे ही आप ओके करोगे, आप पूरा अपना डिटेल चेक करने के बाद आपका नया पेज मिल जाएगा। तो चलिए मैं ओके करके दिखा देता हूँ आपको कि यहाँ पे ओके कैसे करना है। ये पुराना फॉर्म है, मैं पुराना वीडियो बना, बता रहा हूँ आपको, एक टाइम था कि जो मैं भर के बताया था। तो इसको अपन देखते हैं आगे। आगे जैसे ओके करोगे तो आपका नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। यहाँ पे एक्टिव दिखा रहा है।
और यहाँ पे एक्टिव पे भी आपको क्लिक करना है। जैसे आप एक्टिव पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आएगा कि हमें ओपन कैसे करना है। तो आपको यहाँ पे ओपन करने के लिए क्रोम ब्राउज़र का यूज करना है और क्रोम ब्राउज़र में आप ओपन करोगे। जैसे क्रोम ब्राउज़र पे ओपन करोगे तो आपका लिखा है यूजर एक्टिवेट सक्सेसफुली, तो यहाँ पे आपका सक्सेसफुल हो चुका है। बट आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको वही ईमेल आईडी डालना है और वही पासवर्ड डालना है जो रजिस्ट्रेशन करते समय आपने फिल किया था। और यहाँ पे ईमेल आईडी और इंटर पासवर्ड डालने के बाद आप लोग यहाँ पे लॉगिन कर दोगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। जैसे लॉगिन में क्लिक करोगे तो एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पे चलिए मैं लॉगिन करके देखता हूँ। लॉगिन करने के बाद जैसे आप लॉगिन में आगे प्रोसेस होती है तो आपका थोड़ी सी रिफ्रेश लेगा वहाँ पे कोने पे और नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट पेज खुल गया। यहाँ पे लिखा है कंप्लीट योर प्रोफाइल, आपकी प्रोफाइल कंप्लीट दिखा रही है और ये आपका पूरा डिटेल्स यहाँ दिखाएगा जो जो आप भरे थे। तो आगे यहाँ पे आना है अबाउट मी में। अबाउट मी में यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है और जैसे ही एडिट क्लिक करोगे तो थोड़ी देर बाद रिफ्रेश लेगा और यहाँ पे पेज खुल जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे अपनी पूरी पर्सनल डिटेल जो फिल किया हूँ तो दिखेगी। तो पर्सनल डिटेल को मैं थोड़ी सी हाइड करके रखा हूँ। अब आपको जो मेन मुद्दा है बताने का वो बता देता हूँ। यहाँ पे आपको चॉइस करना है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट उधर दिखा रहा है पूरा। आपको यहाँ पे कंप्लीट प्रोफाइल आप लोग यहाँ पे चेक कर लोगे और जैसे पूरी प्रोफाइल में आप देखोगे हम मदर्स नेम नहीं मदर्स नेम भरना है। सेलेक्ट प्रोफाइल टाइप यहाँ पे देखना है कि हमें प्रोफाइल कौन सी टाइप की है। सेलेक्ट स्टेट कर लेना है। चॉइस फाइल में सपोर्टिंग चॉइस फाइल कैटेगरी आपको सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पे आपको सिटी सेलेक्ट कर लेनी है। ये प्रोफाइल है, आपको एड्रेस फिल करना है। एड्रेस में कंप्लीट आपका एड्रेस, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, तो ये बहुत नॉर्मल चीज़ है, ये तो आप लोग फिल ही कर लोगे, सिंपल चीज़ है। तो ये पूरी प्रोफाइल आपको पिन कोड डालना है, फिर कैंडिडेट सिग्नेचर इमेज अपलोड करना है आपको, और वो भी जेपीजी या जेपीजी पीएनजी में चार एमबी के अंदर ही होनी चाहिए आपकी जो प्रोफाइल में अपलोड करोगे। जैसे कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे आपको पूरा एक बार चेक कर लेना है। चेक करने के बाद अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पे अपडेट कर दोगे। जैसे अपडेट करोगे तो यहाँ पे कैंडिडेट सिग्नेचर इमेज आपको सेलेक्ट कर लेना है और अपलोड भी कर देना है। तो सारी प्रोफाइल आप बिल्कुल चेक करके ही भरना है। और ये जो आप फ़ोटो चॉइस कर रहे हो तो इसमें जे पी ई जी में होनी चाहिए, जे पी जी या पी एन जी में होनी चाहिए, स्कैन कॉपी इमेज होनी चाहिए, सिग्नेचर हो या कुछ भी अपलोड जो स्कैन कर रहे हो, और वो भी चार एम बी के अंदर की होनी चाहिए तभी अपलोडेड होगा। और यहाँ पे आपको पूछता है कौन सी टाइप होता है, अपन लिख देंगे कि I am student है, क्योंकि हम लोग एक स्टूडेंट के लिए फॉर्म भर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पे अपन को I am student ही करना है। उसके बाद पूरी गाइडलाइन आपको देखना है और कंप्लीट प्रोसेस होने के बाद ही आपको अपडेट में क्लिक करना है। जैसे आप अपडेट में क्लिक करते हैं तो न्यू पेज का ओपन होगा और इस अपडेट को क्लिक करने के बाद न्यू पेज में जैसे ओपन होगा तो वहाँ नई चीज़ें मिलेंगी। जैसे आपको मैं दिखा देता हूँ, थोड़ी सी प्रोसेस लग रही है।
ये देखिए अपडेट सक्सेसफुली दिखा दिया। मतलब जितना भी मैं पिछले प्रोफाइल में अपडेशन किया हूँ, प्रोफाइल में नाम भरा हूँ, सिग्नेचर और फोटो अपलोड किया हूँ, तो सक्सेसफुल हो गया है। अब यहाँ पे आ रहा है एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको करना है, तो यहाँ पे एडिट एजुकेशन में आप क्लिक करोगे और यहाँ पे अपना एडिट एजुकेशन में जैसे क्लिक करेंगे हम ना, तो कुछ नया पेज ओपन होगा। वहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन अपलोड करना है, फिल करना है। ये देखिए क्वालिफिकेशन टाइप आ रहा था, अपने के क्वालिफिकेशन टाइप में पहले देखना है कि कौन सी टाइप की क्वालिफिकेशन है हमारी, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। क्वालिफिकेशन टाइप में हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, हम ट्रेनर हैं, तो अपना हम लोग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन करेंगे, क्योंकि डिप्लोमा से भी Apprenticeship होती है, आईटीआई से भी होती है, ग्रेजुएशन से होती है। फिर अपना सेलेक्ट क्वालिफिकेशन करना है कि हम आईटीआई कर रहे हैं कि आईटीआई डुअल है हमारा, तो हम लोग फाइनली आईटीआई सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे कैटेगरी सेक्टर है, तो अपनी कैटेगरी सेक्टर पे सेलेक्ट करना है कि हमारी एनसीवीटी से आईटीआई है या एससीवीटी से आईटीआई। तो फाइनली हम लोग एनसीवीटी ही सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि हमारे जितने भी छात्र हैं तो सब एनसीवीटी से ही आईटीआई करके रखे हैं। तो ये प्रोसेस हमें सेलेक्ट करने के बाद और नीचे स्क्रॉल करना है। ये स्पेशलाइजेशन आ रहा है, स्पेशलाइजेशन को भी हमें इंटर कर देना है, फिल कर देना है कि हम लोग यही बोलेंगे आल बोल देंगे, आल स्टूडेंट बोल देंगे या, या आल एजुकेशन लिख देंगे। जो अपने अपने अकॉर्डिंग भर सकते हो आप लोग, अलग अलग भी कर सकते हो, तो यहाँ भर सकते हो। तो जैसे मैंने भर दिया आल एजुकेशन। फिर इसके बाद इंस्टीट्यूट आ रहा है। इंस्टीट्यूट यानी कहे तो आप किस कॉलेज से आईटीआई की है उसका नाम फिल करना है। फिर एग्रीमेंट आ रहा है, टोटल मार्क्स आ रहा है, परसेंटेज आ रहा है, कब पास हुए हो, एंड डेट कब थी, क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स क्या था, ये सारी चीज़ आपको कंप्लीट फिल करना है। फिल करने का क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है स्कैन करके। स्कैन जब करेंगे जेपीजी या जेपीजी पीएनजी में ही, पीडीएफ में ही अपलोडेड करना है, वो भी चार एमबी से कम की होनी चाहिए, स्कैन कॉपी होनी चाहिए जो तो। उसके बाद ही हम आगे की प्रोसेस करेंगे, बिना हम स्कैन किए और बिना उसके हम नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हमें सेलेक्ट कर लेना है अपने क्वालिफिकेशन। जैसे मैंने आईटीआई वहाँ पे सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पे मैं आईटीआई का ही डॉक्यूमेंट्स अपलोड करूँगा, जैसे मार्कशीट होती है। जैसे यहाँ लिखा है देख लीजिए, प्लीज़ अपलोडेड स्कैन कॉपी और image of the marksheet of the certificate, please upload only JPG, JPG PNG, maximum four MB only allowed, maximum four MB की ही होनी चाहिए। फिर नीचे यहाँ पे अपडेट है, तो अपडेट पे हमें क्लिक कर देना है और जैसे हम अपडेट्स में क्लिक करेंगे तो हमारी बिल्कुल प्रोफाइल तैयार हो जाएगी। यहाँ पे मैं हाइड करके रखा हूँ क्योंकि किसी के पर्सनल डिटेल दिखाना अलाउड नहीं है। तो मैं आपको प्रोसेस बताने के बाद नया पेज खुल जाएगा। ये देखिए मेरे कंप्लीट यहाँ पे सारा डिटेल्स दिखा रहा है कि मैं क्या क्या फिल किया हूँ और हमारी जो प्रोफाइल है कंप्लीट फिफ्टी परसेंटेज दिखा रही है यहाँ पे भी, यानी कि हमारी प्रोफाइल फिफ्टी परसेंटेज कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे हमारा एजुकेशन दिखा रहा है, यहाँ पे प्रेफरेंस में आ रहा है, यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन कर रहा है। तो यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है, हम इसको भी फिल कर सकते हैं, फिल करना चाहिए। जैसे प्रेफरेंस मैंने क्लिक किया एडिट में, तो यहाँ पे हमें दिखेगा नई चीज़। जैसे प्रेफरेंस में हमारा क्या है, प्रेफरेंस में हमें यहाँ सेलेक्ट करना है कि हमारा प्रेफरेंस होना क्या चाहिए, क्या था।
तो प्रेफरेंस में आपको वही अपना आईटीआई इलेक्ट्रीशियन सर्च कर लेना है, उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आईटीआई इलेक्ट्रीशियन सर्च करके सेलेक्ट करोगे फिर यहाँ पे अपडेट कर देना है। अपडेट करने के बाद सक्सेसफुली हो जाएगा, क्योंकि आईटीआई इलेक्ट्रीशियन देखिए मैंने यहाँ पे दिख भी रहा है, मैंने यहीं पे सेलेक्ट किया हूँ, तो हमारा प्रेफरेंस भी अपडेट हो गया है और सेलेक्ट भी हो गया है। फिर इसके बाद हमें नीचे एक और ऑप्शन आता है आधार कार्ड वेरिफिकेशन। तो हमें आधार कार्ड वेरिफिकेशन में क्लिक करना है एडिट के लिए और आधार कार्ड वेरिफिकेशन नंबर डालना है और इसको भी हमें अपडेट करना, चेक बॉक्स रहेगा उसमें क्लिक कर देना है, तो ये हमारा आधार कार्ड नंबर भी वेरीफाइड हो जाएगा। तो कंप्लीट हमारी प्रोफाइल 58 से वो 50 से 80 परसेंटेज हो जाएगी, यानी 80 परसेंटेज तक प्रोफाइल हमारी कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे आप कंप्लीट चेक भी कर सकते हो, देख भी सकते हो, पूरी प्रोसेस यही होती है apprenticeship registration करने के लिए। यदि आप लोग भी apprenticeship registration का फॉर्म भरना चाहते हो, रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, अप्रेंटिसशिप करना चाहते हो, तो इसी तरीके से आप आसानी से मोबाइल से भी फिल कर सकते हो। तरीका यही है फॉर्म भरने का, रजिस्ट्रेशन करने का। और देखिए रजिस्ट्रेशन करने से पहले और रजिस्ट्रेशन करते समय सबसे बड़ी ध्यान यही रखना है कि आपका पूरा सही होना चाहिए फॉर्म में।